गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही आम रोग के बारे में जो कि हमारे शरीर में ही कहीं ना कहीं हमारी ही वजह से उत्पन्न होता है, वो है ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर कोई नहीं चाहता कि हमारे शरीर का असंतुलित हो, लेकिन किस कारण से ब्लड प्रेशर असंतुलित हो जाता है, यानी बढ़ जाता है या घट जाता है, दोनों ही मायनों में वो खराब होता है और शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। सबसे पहले मैं यही आज जानना चाहूँगा कि ब्लड प्रेशर के असंतुलन के पीछे सबसे बड़ा कारण क्या होता है?
देखिए, ब्लड प्रेशर जो आई है हमारे गलत खान पान की देन है। चाय, कॉफ़ी, मीट, अंडा, मछली, ब्रेड, बिस्कुट, परांठा, पेप्सी, लिमका, धुली हुई दालें, छिली हुई सब्ज़ी, छना हुआ आटा, जब इसका प्रयोग करते हैं तो हमारा लीवर जो है वो पाचन शक्ति दिन प्रतिदिन कमज़ोर पड़ती है। पैंक्री इंसुलिन नहीं बनाती, फिर खाया पिया पेट में सड़ता, उससे गैस ज़्यादा बनती, पेट पूरा साफ नहीं होता। जब पूरा खून नया नहीं बनता है, पुराना खून बार बार दिल में जाके साफ होता है, गाढ़ा हो जाता है। और गाढ़ा होने पे जब दिल को झटके लगते हैं तो बीपी हाई हो जाता है, उसमें गुस्सा भी बहुत आता है। और जिसका बीपी हाई है इसका एकदम चेहरा ऐसे होता है जैसे आंखों से खून टपक रहा है। इसके कई किस्म के रोग हैं और इससे यदि समय के ऊपर उपचार न किया जाए तो रोगी की मृत्यु भी हो जाती है। और लो बीपी हो जाए तो हाथ पांव टेढ़े पड़ जाते हैं, मुंह से बोला नहीं जाता और शरीर सूखी लकड़ी की भांति अकड़ जाता है। परंतु जो अभी मैं उपचार आपको बताने जा रहा हूँ, यदि आप इसको ध्यानपूर्वक सुनते हैं, समझते हैं, लिख करके रखते हैं, तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि जब तक आपके शरीर के अंदर सांस है तब तक आपको बीपी तो क्या किसी किस्म का रोग हो ही नहीं सकता। सबसे पहले अपने खान पान पे ध्यान दें। और रिफाइंड तेल का तो कभी भी प्रयोग मत करें। ये बीपी बढ़ाने के लिए एक किस्म का अमृत है। ज़्यादा तली हुई चीज़ों का प्रयोग ना करें और रोटी हमेशा खुश्क खाएं। यदि आपको घी खाने का शौक है तो सूखे आटे में घी मिला के फिर उसके बाद उस आटे की रोटी बनाते तो वो नुकसान नहीं करेगी। परंतु जब रोटी बनाने के बाद आप रोटी में घी लगाएंगे तो वो आपको नुकसान करेगी, उसको पाचन शक्ति पूरा एडजस्ट नहीं करती, फिर वो पेट में जाके सड़ता है। जैसे जैसे गैस बढ़ती है, कब्ज होती है, वैसे वैसे बीपी बढ़ता है।
अब बढ़ने के तो इसके कई कारण हैं, परंतु इसके घटाने का जो अभी आपको मैं उपचार बता रहा हूँ, यदि आप इसको ध्यानपूर्वक सुनते हैं, समझते हैं, लिख करके रखते हैं, तो जिसको सुबह शाम बीपी की दवाई खानी पड़ती है, पहले दिन उसकी दवाई बंद हो जाएगी। आजकल गाजर तो पर्याप्त मात्रा में आ रही है। आप एक गिलास सुबह सो करके उठे, दातन कूड़ा करने के बाद ले लें, परंतु ताज़ा निकाल के और हल्का गर्म करके। एक गिलास बारह एक बजे के बीच में ले लें और एक गिलास तीन चार के बीच में ले लें। तो गाजर में sodium, potassium, magnesium, phosphorus, silicon जो इसके अंदर नमक है, ये जाके पेट के तलुए से सिर के बाल तक हर एक चीज़ को ऐसे अपने कंट्रोल में करते हैं जैसे भागती हुई गाड़ी को ड्राइवर ब्रेक लगा के एक जगह जाम कर देता है, ऐसे शरीर में जितनी चीज़ है उसी को रखता है, बाकी चीज़ों को बाहर फेंक देता है। परंतु गाजर का नियम है कि गाजर को छिलना नहीं है, और गाजर जितनी मुलायम होगी और जितनी लाल रंग की होगी उतना आपको लाभ ज़्यादा होगा। परंतु यह है कि जैसे आप जूस निकालते हैं तो जूस निकालने के बाद इसको उसी टाइम पी लेना, ये नहीं कि अभी निकाल करके दो घंटे बाद पीते हैं तो उसके अंदर जो असली गुण है वो समाप्त हो जाते हैं। अदरक, प्याज, लहसुन, गाजर, मूली, शलगम, चुकंदर, इनका जूस निकालने के बाद 10 मिनट में उसका टोटली असर समाप्त हो जाता है। और जिनका बीपी लो रहता है उनको हमेशा गाजर के रस के अंदर 50 ग्राम से 100 ग्राम तक छोटी मक्खी का, पालतू मक्खियाँ जो होती हैं, इनका शहद मिला के पिएंगे तो आपको कभी भी ज़िंदगी में दोबारा बीपी लो नहीं होगा। <clears throat> अब जिस टाइम आप गाजर का जूस पी रहे हैं, ये तो आपको सीजन सीजन में मिलेगा, परंतु जब सीजन समाप्त हो जाएगा फिर गाजर का रस कहाँ से लाएंगे? उसके लिए आपको अभी से ही सावधान होना पड़ेगा। जो बिल्कुल पतली गाजरें हैं, बारीक गाजरें हैं, ये गाजरें धागे के अंदर परो करके जैसे माला बनाते हैं ऐसे माला बना दें और छाया में किसी कमरे में या अपने किचन में खुट्टी में लटका दें। अब ये जैसे जैसे हवा लगती जाएगी, गर्म भी लगेगी, सर्द भी लगेगी, वैसे वैसे गाजरें सिकुड़ती जाएंगी। और अप्रैल मई में ये गाजरें बिल्कुल सूख के लक्कड़ बन जाएंगी। उस टाइम जब गाजर नहीं मिलेगी, आप एक माला ले लें। उस टाइम जब गिल्ली थी तब तो आपका इसका ढाई तीन किलो वजन था, परंतु सूखने पे इसका वजन रह जाएगा सत्तर से अस्सी ग्राम, किसी का रहेगा सौ ग्राम। अब इस गाजर को धागे से निकाल के, कूट के, पीस के जैसे आटा होता है ऐसे बना लें मुलायम। अब चाहे आपके पास सौ ग्राम है चाहे सत्तर ग्राम है, इसको लेके दो किलो गन्ने के ताज़े रस में इतना उबालें कि एक तार की चाशनी बन जाए। फिर इसको नीचे उतार करके ठंडा होने के बाद कांच की बोतल में रख लें। अब इसमें से आप हर दो ढाई घंटे बाद पचास ग्राम ली, गर्मी का मौसम है तो ताज़ा पानी मिला लिया और सर्दी का मौसम है तो उसमें गर्म पानी मिला लिया। अब एक गिलास पीने में आप आधे घंटे का समय लगाएं तो आपके पैर के तलुए से सिर के बाल तक के हर एक रोग को वो भी ऐसे ही काटेगी जैसे ताज़ी खेत की लाई हुई गाजर काटती है। गन्ने के रस में जब सूखी हुई गाजर को उबाल के उसका एक किस्म का शरबत बना के आप पीते हैं तो ये भी ऐसे ही काम करता है जैसे ताज़ी गाजर का रस काम करता है। परंतु एक बात का ध्यान रखना कि खाना हल्के से हल्का खाना, नरम सुपाच खाना और खाना हमेशा ताज़ा खाना दिन में दस से बारह के अंदर, रात्रि छः से आठ के अंदर। खाना खाते समय दो गिलास गर्म पानी लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीना अति आवश्यक है। उसका नियम है कि आपने दो चार ग्राह खाना खाया, दो घुट पानी पिया, फिर दो चार ग्राह खाना खाया, फिर दो घुट पानी पिया। खाना खाने में पानी पीने में एक घंटे का समय लगाना ज़रूरी है। उसके बाद दातन कूड़ा करके पाँच मिनट के लिए आप वज्रासन बैठ जाएं। पाँच मिनट के बाद दिन का टाइम है तो दस पंद्रह मिनट घूम करके आधा घंटा आप सो जाएं।
और रात्रि का टाइम है तो कम से कम आधा घंटा सैर करके फिर उसके बाद चाहे धार्मिक किताब पढ़ें, चाहे धार्मिक सीरियल देखें, चाहे परिवार से बात करें। ठीक खाना खाने के दो घंटे बाद आप सो जाएं। सुबह चार बजे उठ करके आधा घंटा कपालभाति, पंद्रह मिनट भस्त्रिका, आठ दस बार अग्निसार, पंद्रह बीस बार उज्जायी, पच्चीस तीस बार भ्रामरी, एक घंटा लोन विलोम, पाँच मिनट कुंभक। ये करना अति आवश्यक है। उसके बाद यदि आपके टाइम बचा है तो पवन मुक्तासन, गौमुखासन, शवासन, सर्वांगासन, हलासन, शीर्षासन, एक एक दो दो मिनट इसको भी कर लें। तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि जब तक आपके शरीर के अंदर सांस है तब तक ना तो आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है, ना ही किसी दवाई खाने की ज़रूरत है, ना ही आपको कोई रोग होगा। और जहाँ भी आप जाएंगे हर आदमी आपसे पूछेगा आपकी सेहत का राज क्या है, तो आप उसमें संकोच न करें, बता दें। और कहीं भी आपने मही मेहमान नवाज में जाना है तो उनको पहले कह दें कि मेरी रोटी में घी नहीं लगाना, मेरी सब्जी में दाल में छौंक भी कम से कम लगाना, और नमक हमेशा कम से कम खाना। तेज़ नमक खाने वाले का बीपी बहुत तेज़ी से बढ़ता है। जिसका लो बीपी है उसको नमक दे दे तो उसका बीपी नॉर्मल आ जाता है। परंतु नमक कभी भी आपने प्रयोग करना है तो काला नमक या सिंधा नमक प्रयोग करें। जो आपका आयोडीन वाला नमक है ये आपके रोगों को बढ़ोतरी देता है, किसी रोग को काटता नहीं है। आज जो मर्दों में नपुंसकता आ रही है, औरतों में बांझपन आ रहा है, ये आपका सारा आयोडीन नमक की देन है। आयोडीन नमक औरतों का अंडा बढ़ने से रोकता है, मासिक धर्म खराब करता है, और मर्दों का जो वीर्य है उसको पतला बनाता है और जो उसके अंदर मर्दानगी शक्ति है उसको ख़त्म करता है। परंतु सिंधा या काला नमक इसमें जितना आयोडीन हमें चाहिए उतना कुदरत ने पहले दे रखा है। ऐसे जितना भी आयोडीन की हमें ज़रूरत है इतना जो हम फल सब्जियाँ अनाज खा रहे हैं उसमें पर्याप्त मात्रा में होता है। जो हम फालतू आयोडीन लेते हैं ये सिर्फ हम रोगों को निमंत्रण दे रहे हैं, इससे रोगों से मुक्ति नहीं मिलती। जो टीवी के माध्यम से बताते हैं कि आयोडीन नमक लेंगे गले में घींगा हो जाएगा, ये वो है, छत्ती बातें बनाते हैं, ये सब मनगढ़ंत बातें हैं, ये सिर्फ बिजनेस के पॉइंट है, उनको पैसा मिलता है इसके एडवर्टाइजमेंट करने का। आज बाहर के किसी भी देश में आयोडीन नमक पे बैन है, किसी पे भी नहीं है। ये तो हमारी जो पहले की सरकारें थी, इन्होंने ये प्रपंच बना रखा था कि दुनिया को बेवकूफ़ बनाओ और राज करो। परंतु जो मैं टीवी के माध्यम से बता रहा हूँ, मैं बिल्कुल सत्य बता रहा हूँ। मैं एक हकीम हूँ, मैं डॉक्टर नहीं हूँ। नाड़ी परीक्षण में जो आपकी मेडिकल साइंस आयुर्वेद अपनी मशीनों से टेस्ट करके MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography में रोग नहीं पकड़ सकते, उसको मैं पाँच सेकंड में नब्ज पकड़ के बता दूंगा इस अंग में ये रोग है, इतना पुराना है। और उसके बाद दवाई दे के दो घंटे के अंदर अंदर उसको दस से पंद्रह परसेंट आराम भी करा देता हूँ।